तो ये देखो एक टांग पर खड़ा होगा कि नहीं होगा, ये बताओ पहले मेरे को।
सर ये कैसे हो सकता है एक टांग पर खड़ा?
अच्छा हाथ दो अपना, देखो करके। खड़ा है ना? <laughs> मैजिक की तरह लग रहा है ना, ऐसा क्यों हो रहा है?
सर ये कैसे हुआ?
देखो यहाँ पे दो बॉल्स लगी हुई हैं, तो इसकी वजह से क्या है, इसका वेट नीचे की तरफ खिसका है। जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है ना, मतलब जो इसका सेंटर है वो नीचे की तरफ है, तो उसी पर ये बैलेंस है। देखो डांस कर रहा है, गिर तो नहीं रहा ना। इसी तरीके से देखो पीछे से भी डांस करेगा, ऐसा नहीं है कि मेरे हाथ में मैजिक था इसीलिए खड़ा था। तो इसी तरीके से ये कहीं भी खड़ा कर दो इसको, बेचारा डांस करता रहता है ऐसे ही। सेंटर ऑफ ग्रेविटी की वजह से इसने बैलेंस बना रखा है, समझ में आया? तो यही होती है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, जिस पे सब बैलेंस हो जाता है।